आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे विशेष इस वैज्ञानिक सत्र में, और मैं आप तमाम लोगों का फिर से हार्दिक अभिनंदन करता हूं। मैं इस कड़ी में आप लोगों से चर्चा कर रहा हूं एंडोक्राइन ग्लैंड के बारे में। पिछले सेशन में हमने आप लोगों से चर्चा किया था एंडोक्राइन ग्लैंड में कि हमारे शरीर में कंट्रोलिंग सिस्टम कैसे होता है, नर्वस सिस्टम और हमारे एंडोक्राइन सिस्टम के द्वारा हमारा पूरा शरीर कंट्रोल होता है। इसी कड़ी में हम सत्र को आगे ले चलते हुए बढ़ते हैं और मैं आप लोगों से गुजारिश करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में फ़ायदा पहुंचाए। ये वीडियो खास करके मैं बिहार और आस पड़ोस के राज्यों के लोगों के लिए तैयार कर रहा हूं, जहां मैं जानता हूं कि अंग्रेजी थोड़ा सा कठिन है, इसलिए मैं अंग्रेजी के क्लिष्ट शब्दों को आसान से आसान शब्दों में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो आज इसी कड़ी में हम आपके पास चर्चा करने आए हैं और उम्मीद है कि आप लोग को जरूर पसंद आएगी। और यह है पिट्यूटरी ग्लैंड। जी, आज हम चर्चा कर रहे हैं पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में। एंडोक्राइन सिस्टम में सबसे महत्वपूर्ण ये सिस्टम है, क्योंकि इस सिस्टम को, इस ग्लैंड को हम मास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हैं। क्यों मास्टर ग्लैंड के नाम से जानते हैं हम बाद में आपसे बताएंगे, लेकिन फिलहाल इसे समझे कि इसे, इसका दूसरा नाम है, पिट्यूटरी ग्लैंड का दूसरा नाम है हाइपोफाइसिस या मास्टर ग्लैंड। ये देखिए, ये आकार में बहुत छोटा, मटर के दाने के बराबर होता है और गोला होता है, गोलाकार का होता है और लगभग 0.5 या 6 ग्राम के आसपास ही वजन होता है, इससे ज्यादा नहीं होता। और ये हमारे ब्रेन में, जी, हमारे इस खोपड़ी वाले हिस्से में होता है। और ये पिट्यूटरी फोसा एक गहरा भाग है, गहरा भाग है ब्रेन में, जिसे पिट्यूटरी फोसा के नाम से जानते हैं, उसमें ये पाया जाता है। मुझे लगता है ये बात आप समझ गए होंगे। मटर के दाने का आकार का गोला भाग 0.6 ग्राम वजन का, ये हमारे ब्रेन के हिस्से में, ये जी पिट्यूटरी फोसा में होता है। ये जस्ट हमारे बेस में होता है, है ना, आधार में होता है, जहां से हमारा ब्रेन आकर के मूल आधार बनता है उस जगह होता है। और ये हमारे ब्रेन के मिडिल, सिर के बीच वाले हिस्से के ठीक नीचे, मिडिल ऑफ द हेड या क्रेनियम कहिए इसको, है ना, उसमें एस्फेनॉइड बोन होता है। एस्फेनॉइड बोन क्या होता है, जब हम आ, के पास इसकी चर्चा करेंगे, बोन की चर्चा करेंगे, ऑस्टियोस्केलेटन सिस्टम की चर्चा करेंगे, वहां बताएंगे। लेकिन जान लीजिए ये हमारे कान से जुड़ा बोन है। तो एस्फेनॉइड बोन में होता है और ये हाइपोफिशियल फोसा, जी हाइपोफेशियल फोसा यानी कि फेसेस के नीचे वाले हिस्से में एक जगह है जहां रहता है गोला और चारों तरफ से जो घिरा रहता है बोनी कैविटी, चारों तरफ इसमें क्या है, ये जहां रहेगा वहां चारों तरफ बोन रहेगा, जिसे सेला टर्सिका के नाम से जानते हैं। उस बोन को क्या जानते हैं, सेला टर्सिका के नाम से। और ड्यूरल फोल्ड, जो ड्यूरा मैटर है हमारा, उसके फोल्ड से चारों तरफ घिरा रहता है। बोनी कैविटी है, उसके बाद ड्यूरा फोल्ड है, जिसे हम लोग डायफ्राम सेला कहते हैं। मुझे लगता है ये बात समझ में आ गई होगी कहां रहता है, सिर के बीच वाले हिस्से में रहता है, ब्रेन के जहां बेस है हमारा वहां रहता है, एस्फेनॉइड बोन के अंदर रहता है, हाइपोफिशियल फोसा में रहता है, जिसे पिट्यूटरी फोसा भी कहते हैं, पिट्यूटरी फोसा में रहता है और ड्यूरल फोल्ड के द्वारा घिरा रहता है। मुझे लगता है ये बातें आप लोग समझ गए होंगे ये कहाँ रहता है। और इसे माना जाता है कि जो हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस है उसका ही ये प्रोट्रूजन है, उसी का ही अगला हिस्सा है छोटा सा। क्योंकि ये हमारे ब्रेन के जो बेस है उससे अटैच रहता है एक स्टॉक के द्वारा, एक डंठल के द्वारा। उस स्टॉक को इनफंडिबुलम कहते हैं, उसे उस स्टॉक को इनफंडिबुलम कहते हैं। ये पिट्यूटरी ग्लैंड है हमारे ब्रेन का। ठीक आप देखेंगे अगर ये हमारा ब्रेन है तो इसके नीचे ये जो बेस है हमारा, इसी जगह एक स्टॉक के द्वारा, स्टॉक के द्वारा जुड़ा होता है। क्योंकि मैं डायग्राम आप लोग के सामने नहीं शो कर पा रहा हूँ, डायग्राम बहुत जगह अवेलेबल होता है, मुझे लगता है डायग्राम आप सभी जगह देख भी लेंगे, लेकिन इस बात को समझे, मैं कोशिश कर रहा हूं कि बातों से आपको समझाने की कोशिश करूं। तो ये दिमाग में ही हमारे ब्रेन क्रेनियम हमारा ब्रेन है, जहां उसके अंदर के हिस्से में हमारा जो जो हेड है उसके बीच वाले हिस्से की अगर बात करें तो आएगा। अब आगे चर्चा करेंगे आगे वाला हिस्सा। देखिए पिट्यूटरी ग्लैंड हमारा जहां मुंह है, इसमें ये बेस कहां से आएगा, हमारा मुंह है ओरल, ये अंदर में फेरिंग्स है एक जगह, इस फेरिंग्स के पास जहां ब्रेन हमारा आता है, इस फेरिंग्स के पास जहां ब्रेन आता है उसी जगह, उसी अगला हिस्सा के बाद जो फेरिंग्स का पिछला जो दीवार है उसी जगह ये हमारा इंटीरियर वाल उसका यानी अगला हिस्सा उसका पड़ता है।
उसको हम लोग रैथेक्स पाउच भी कहते हैं, रैथ के पाउच कहते हैं। और जो पोस्टीरियर हिस्सा है उसका ये इसका इसको तीन भाग में देखिए। जैसे अगर मान लीजिए ये हमारा ब्रेन के अंदर है, स्टॉक से जुड़ा हुआ, तो बीच वाला हिस्सा जुड़ा हुआ है, एक आगे है एक पिछला लोब है। तो आगे वाला लोब ठीक हमारा जहां मुंह है, जहां फेरिंग्स है, हमारा हमारा फेरिंग्स है, फेरिंग्स के हिस्से के पास रहेगा। और पीछे वाले हिस्सा जो रहता है जहां निकलता है वो जिससे, वह न्यूरो एक्टोडर्म न्यूरल वाल से जुड़ता है, ब्रेन से हमारा नर्व का जुड़ा होता है। ये तीन भाग में डिवाइड हो गया। देखिए अगर स्टॉक जुड़ा है, मान लीजिए एक डंठल जुड़ा हुआ है हमारे बेस से, तो एक पिछला हिस्सा है, अगला हिस्सा है, बीच वाला हिस्सा है। तो इसीलिए आगे वाले हिस्से को एंटीरियर पिट्यूटरी कहेंगे, बीच वाले को इंटरमीडिएट बोलेंगे और सबसे पीछे वाले को पोस्टीरियर पिट्यूटरी कहेंगे। तो एंटीरियर लोब जिसे एडिनो हाइपोफाइसिस भी कहते हैं, चूंकि इसका दूसरा नाम हाइपोफाइसिस है इसलिए इसको एडिनो हाइपोफाइसिस भी कहते हैं। पीछे वाला चूंकि यहां वेसल्स होता है, एडिनो हाइपोफाइसिस दिमाग में बसाइए, यहां वेसल होता है, ब्लड वेसल्स होता है, आर्टरी होता है, वेन होता है, लेकिन पीछे वाले हिस्से में सिर्फ न्यूरो होता है, इसलिए उसको न्यूरो हाइपोफाइसिस बोलेंगे। और इंटरमीडिएट लोब के पास कुछ नहीं होता है, यानी कि ब्लड वेसल्स नहीं होता है। और ये जनरली ऑलमोस्ट अगर बात करें तो ह्यूमन बॉडी में अब्सेंट ही होता है, इंटरमीडिएट लोब नहीं ही दिखाई देता है। मुझे लगता है कि ये बात आप लोग आ, समझ पा रहे होंगे जो मैं बताने की पिट्यूटरी ग्लैंड की मैं बात कर रहा हूं। और अगर इस पिट्यूटरी ग्लैंड को हटा दिया जाए इंसान से, अगर सर्जरी करके इसको हम हटा देते हैं, तो समझिए कि पूरा का पूरा फंक्शन, क्योंकि मैं शुरू में ही बताया ये क्या है, इसे हम लोग मास्टर ग्लैंड भी कहते हैं। मास्टर ग्लैंड कहते क्यों कहते हैं, इसकी बात हम चर्चा करेंगे आगे। या तो इस सब पे कमांड कर रहा है, मास्टर है, सुप्रीमो है, सब पे कमांड कर रहा है, ये मालिक है, तो ये रेगुलेट करता है, कंट्रोल करता है, स्टिमुलेट करता है और साथ में ट्रॉफिन का काम करता है, ट्रॉफिक ट्रॉफिक काम करता है। ट्रॉफिक मतलब stimulate to the other gland, other gland को भी कहता है काम करो, चूंकि ये मालिक है। तो इसीलिए चूंकि अगर इसको हमने हटा दिया तो क्या होगा, हमारा पूरा मेटाबॉलिज्म माल फंक्शनिंग हो जाएगा। ये माल फंक्शन सारे ग्लैंड सही से काम नहीं करेगा। अगर मान लीजिए कि मास्टर हटा दिया जाए, घर से गार्जियन हटा दिया जाए, तो फिर कमांड नहीं आता, किसी न किसी को गार्जियन बनना होगा। लेकिन गार्जियन नाम की चीजें हटा देंगे तो क्या होगा, कुछ नहीं होगा। तो सेम चीजें यहां भी है। और क्या होगा, वो आदमी जिसके ब्रेन से अगर हटा दिया जाए, क्यों हटाएंगे, कैसे हटाएंगे, क्या कारण है, इसमें क्या क्या गड़बड़ी आती है, ये सब हम चर्चा करेंगे आपसे, सत्र बाई सत्र में हम चर्चा करेंगे। लेकिन इसको समझिए, पिट्यूटरी ग्लैंड का चूंकि अभी एनाटॉमी पे चर्चा कर रहा हूं, इसके फिजियोलॉजी पे चर्चा कर रहा हूं, इसकी बनावट और इसके काम पर चर्चा कर रहा हूं, इसीलिए तो क्या है कि वो आदमी एंग्जियस हो जाएगा, चिंताग्रस्त हो जाएगा और अंत में उसकी मृत्यु हो जाएगी।
इतना इंपॉर्टेंट है इस छोटे से 0.6 ग्राम मटर के दाने के आकार का इस रचना का, समझिए। तो अब मैं बता दूं कि इसका जो हार्मोन है, हार्मोन मुझे लगता है कि मैं चर्चा किया पिछली बार कि हार्मोन क्या है। मूलतः ये ग्लैंड जूस कहते हैं। ये मूलतः कैसे भेजता है, अब ये ग्लैंड जूस इसे कैसे प्राप्त होता है, चूंकि ये ग्लैंड है और यही जूस हमारा सारे जगह काम करता है। अपना मैसेंजर भेजने का तरीका यही होगा, कोई ना कोई वस्तु का ही आदान प्रदान करता है। तो पिछली बार हमने चर्चा किया था what is hormone, hormone किसे कहते हैं। तो हार्मोन को हम लोग कहते हैं it is secretory product, ये स्रावित होने वाले उत्पाद है ऑफ डक्टलेस ग्लैंड, वैसे ग्लैंड जिसमें कि डक्ट नहीं होता है। तो hormone are secretory product of ductless gland release directly into the circulation and small amount और in response to the specific stimulation. तो कहते हैं कि ये एक ऐसा उत्पाद है जो कि स्रावित होता है, ग्रंथि से स्रावित होता है और डायरेक्ट हमारे ये ब्लड संचार सर्कुलेशन में, संचार पद्धति में भाग लेता है और वहां से विशिष्ट उत्प्रेरण के लिए, विशिष्ट उत्प्रेरण के लिए किसी खास जगह काफी होता है, है ना, उतना ही काफी होता है। और ये अगर देखेंगे स्टिमुलस कैसे करेगा, तो ये हमारा एंटीरियर पिट्यूटरी है, यानी एडिनो हाइपोफाइसिस है, वह हाइपोथैलेमस में सेक्रेट हुआ, ठीक है, और वह हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेसल्स, एक ब्लड वेसल जुड़ता है। मैं बोला कि आगे वाला हिस्सा ब्लड वेसल से जुड़ा हुआ है, तो ये क्या करेगा, जो अगला हिस्सा है एंटीरियर पिट्यूटरी को हाइपोथैलेमस में बना, मान लीजिए जो हमारा बना एंटीरियर हमारा सेक्रेशन हुआ, उसको हाइपो हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेसल्स के द्वारा हमारा एंटीरियर पिट्यूटरी को मिल गया। लेकिन जो हमारा न्यूरो हाइपोफाइसिस है, पिछला हिस्सा न्यूरॉन का, वह किससे आएगा, चूंकि ब्लड वेसल है नहीं, तो वह क्या करेगा, हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल न्यूरल ट्रैक्ट, ये नर्व का ही जो रास्ता है उसी के द्वारा डायरेक्ट उसको भेजेगा। ये किसी के दो के द्वारा नहीं आएगा। ये जैसे उसमें हाइपोथेसियल हाइपोथैलेमो हाइपोफिसियल पोर्टल वेसल्स था, ये पोर्टल वेसल के द्वारा नहीं आएगा, ये डायरेक्ट क्या करेगा, अपने पोस्टीरियर लोब को भेजेगा, हाइपोथैलेमो न्यूक्लियाई को भेजेगा कि भाई तुम स्टोर कर लो। और ये नर्व ट्रैक्ट कहां से पैदा होता है पीछे वाला, तो सुप्रा सुप्रा ऑप्टिक है हमारा, और पैरावेंट्रिकुलर न्यूक्लियाई है हाइपोथैलेमस में, उसके द्वारा होता है। तो आगे वाला सेक्रेट जैसे करेगा हाइपोथैलेमस, सेक्रेट किया या ग्लैंड पैदा, जूस पैदा किया, तो जैसे ही वो हार्मोन पैदा किया हाइपोथैलेमो हाइपोफेशियल पोर्टल वेसल्स के द्वारा आगे भेज दिया और पीछे वाले को डायरेक्ट भेज दिया किसके द्वारा, न्यूरल ट्रैक्ट के द्वारा, न्यूरॉन के द्वारा कि भाई स्टोर कर लीजिए। और ये कैसे कंट्रोल होता है, रेगुलेटरी हार्मोन कैसे कंट्रोल होता है और रिलीज होता है, चूंकि पैरासेलुलर है, इसमें क्या है, sorry one minute, paracellular neurosecretory cells है, पैरासेलुलर न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स है, इसके पास स्पेशल सेल्स होता है। मैं पिछली बार भी चर्चा किया, हार्मोन पैदा होता है तो कहीं ना कहीं सेल से ही पैदा होगा, और सेल क्या है वह सेक्रेशन का ही वह खास प्रकार का होता है, सेक्रेशन का ही काम होता है, जो कि हाइपोथैलेमो कैपिलरी, ध्यान रखेंगे हाइपोथैलेमस के पास जो ब्लड वेसल है वो कैपिलरी, कैपिलरी सेक्रेशन में आएगा, वह इनफंडिबुलर ब्लड वेसल्स के द्वारा आएगा, और फिर उसके बाद सेकेंडरी कैपिलरी, कैपिलरी से पैदा हुआ, कैपिलरी से ब्लड वेसल में आया, फिर वहां से क्या करेगा कि जो सेकेंड कैपिलरी बेड है उसका हाइपोथैलेमो हाइपोफिशियल पोर्टल सिस्टम का, उसमें आकर के डिफ्यूज करेगा सेकेंड कैपिलरी बेड में, और वहां से क्या करेगा ये जस्ट हमारे पिट्यूटरी ग्लैंड को मिल जाएगा। तो हमने इस पूरी कड़ी में आपको बताया कि कितनी रचना है, कैसे पैदा होता है और कैसे आगे वाले हिस्से को मिलता है, पीछे वाले हिस्से को मिलता है। तो एक ध्यान रखेंगे, इसके जितने भी हार्मोन है वह ट्रॉफिक हार्मोन है, इसके सेल्स भी ट्रॉफिक ही है। ट्रॉफिन का मतलब होता है, ट्रॉफिन जो वर्ड है उसका मतलब होता है that stimulate the secretion of other endocrine gland. वह दूसरे को भी, दूसरे एंडोक्राइन ग्लैंड को भी सेक्रेट करने के लिए स्टिमुलेट करता है, तुम भी हो जाओ, इन्फ्लुएंस करता है। वह केमिकल जैसे जाएगा उसको करेगा, अगर नहीं उपस्थिति होगी तो नहीं जाएगी। तो इसी प्रकार इसके पास मैं गिनाऊंगा कि इसके तीनों लोब से सेक्रेट होता है। ऑलमोस्ट हमारे ह्यूमन बॉडी में इंटरमीडिएट लोब नहीं है, लेकिन फिर भी इससे सेक्रेशन होता है और उस हार्मोन को हम अडॉप्ट करते हैं जी। तो ये हार्मोन के पास जो सेल्स है वह सेल है somatotrophin, sorry somatotrophs, corticotrophs, thyrotrophs, gonadotrophs and lactotrophs. तो ये हार्मोन रेगुलेटरी होगा, स्टिमुलेटिंग होगा या ट्रॉफिन होगा। और इसमें जो अगला हिस्सा है जो एंटीरियर पिट्यूटरी, जो पिट्यूटरी को तीन हिस्सा में हमने देखा इस स्टॉक के द्वारा हमारे बेस में जुड़ा हुआ है। तो एंटीरियर पिट्यूटरी पांच से छह प्रकार का हार्मोन सेक्रेट करता है। देखिए वैसे दो सौ तीस हार्मोन है, सबों का नाम गिनाना और शायद मेरे पास सारा कलेक्शन नहीं है, सारी जानकारी नहीं है, लेकिन मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों तक ज्यादा से ज्यादा मैं पहुंचाऊं। लेकिन ये जो एंटीरियर पिट्यूटरी आगे वाला हिस्सा जो ब्लड वेसल से आ रहा है, वो जो हार्मोन सेक्रेट करेगा ग्रोथ हार्मोन जीएच। आगे मैं अगली, अगले सेशन में इसकी मैं क्रिया के बारे में एक एक इसमें क्या क्या बीमारियां होती है, कमी से क्या होगा, ज्यादा से क्या होगा, उस पर भी मैं चर्चा करूंगा, उस हार्मोन के नेचर के बारे में चर्चा करूंगा। लेकिन फिलहाल मैं सिर्फ नाम बता रहा हूं। तो जैसे एंटीरियर पिट्यूटरी आगे वाले हिस्से से growth hormone, thyroid stimulating hormone, ये थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, थायराइड ग्लैंड को स्टिमुलेट करने के लिए बोलेगा, जहां से हार्मोन सेक्रेट होगा वो बाद में बताऊंगा। इसके बाद एड्रीनोकॉर्टिकोट्रॉपिक हार्मोन, पहला हो गया growth hormone GH, thyroid stimulating hormone TSH, adrenocorticotrophic hormone ACTH, follicle stimulating hormone, follicle आगे जब रिप्रोडक्टिव सिस्टम की मैं चर्चा करूंगा तो वहां मैं बताऊंगा क्या होता है, फिलहाल इसे जानिए। तो फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन यानी एफएसएच, लियोनाइजिंग हार्मोन एलएच और प्रोलैक्टिन।
इतने हार्मोन सेक्रेट होते हैं। छह हार्मोन मैंने नाम गिनाया, ऑलमोस्ट हमारे एंटीरियर पिट्यूटरी आगे वाले हिस्से से जो फेरिंग्स के जस्ट पीछे है उसके हिस्से से होता है। अब बीच में एक स्टॉक के साथ जुड़ा हुआ है, उसे इंटरमीडिएट लोब बोलते हैं। तो उस इंटरमीडिएट लोब में देखेंगे alpha beta melanocyte stimulating hormone, alpha और बीटा मेलानोसाइट स्टिमुलेटिंग हार्मोन का सेक्रेशन करता है। इसके बाद हमारा पोस्टीरियर लोब है। मान लीजिए हमारा ये एंटीरियर पिट्यूटरी हमारा है, बीच में इंटरमीडिएट है, उसका पोस्टीरियर पिट्यूटरी है जो हमारा जस्ट हाइपोथैलेमस के नीचे, हाइपोथैलेमस के नीचे होता है। तो उसके द्वारा वैसोप्रेसिन, जिसे एंटीडायरेटिक हार्मोन कहते हैं, और ऑक्सीटोसिन हार्मोन, तो इतने सेक्रेट होते हैं। ये मैं कोशिश किया हूं कि आपको पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में सामान्य जानकारी दूं कि पिट्यूटरी ग्लैंड क्या होता है, कैसे काम करता है। अगली कड़ी में मैं इसके हार्मोन के बारे में चर्चा करूंगा। सारे हार्मोन पर, इससे निकलने वाले सारे हार्मोन पे मैं आपसे विस्तार रूप से कोशिश करूंगा समझाने के। पहली बात बता दूं कि मैं ये डिप्लोमा लेवल वालों के लिए, इमरजेंसी मेडिकल टेक्नोलॉजी वालों के लिए, और ऐसे लोग जो सामान्यतः हमारे किसी भी चिकित्सीय प्रशिक्षण कार्यशाला में जो भाग लेते हैं, चाहे वह मैटरनिटी हेल्थ से हो या होम हेल्थ से हो या जेरियाट्रिक हेल्थ से हो या पेडियाट्रिशियन हेल्थ से हो, ऐसे बहुत सारे चैप्टर्स पे बहुत सारे संस्थाओं का मैं कार्यशाला में सेवा दिया करता हूं, लोग बुलाते हैं, तो वैसे लोगों के लिए मैं बना रहा हूं, हिंदी में स्पष्ट समझाने की कोशिश कर रहा हूं। वैसे आपको टेक्स्ट बुक में बहुत अच्छे से मटेरियल्स मिल जाएंगे, आप वहां पढ़ेंगे, इसके फोटो से भी समझेंगे और मैंने समझाया है उसे समझने की कोशिश करेंगे। और जो बच्चे इंटरमीडिएट में हैं, मैट्रिकुलेशन में हैं, मैं उम्मीद करता हूं सारे सेशन को देखें, समझे, फिर विस्तार रूप से इसका आप ऑन स्पॉट जो अगर मेडिकल में आते हैं तो डिस्ट्रक्शन के द्वारा कैडेवरी पे या ड्यूरिंग जो लोग न्यूरोसर्जन हैं ऑपरेशन के दौरान इस चीज को देख पाएंगे। ऐसे मैं चूंकि ग्राफिकल नहीं दे पा रहा हूं, तो मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाने की कोशिश करें। अगर पसंद आता है तो यही मैं समझूंगा। और वैसे मेरा पर्पस ये नहीं है कि मैं ज़्यादा लोगों तक चैनल के द्वारा फेमस हूँ। मैं ये समझता हूँ कि जिन लोगों को सिखा पाऊँ सीख जाएं, और यही बस इसी के साथ मैं इस सेशन को बंद करता हूँ। धन्यवाद।